हमने पिछले वीडियो में देखा था कि तीन दिए गए असंरेखी बिंदुओं द्वारा एक और केवल एक ही वृत्त बनाया जा सकता है। चलिए अब इसे मैथमेटिकली भी कैसे प्रूफ करते हैं वो देखते हैं। मान लीजिए कि ए बी एक रेखाखंड है और एल ए बी का लंब समद्विभाजक है, मतलब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, यानी कि रेखाखंड ए बी के दोनों ही भाग बराबर होंगे। अब इस लंब समद्विभाजक पर एक बिंदु आर मान लेते हैं। यहाँ पर बिंदु आर का डिस्टेंस दोनों ही अंत बिंदु से बराबर होगा, यानी कि यहाँ पर ए आर हमेशा बी आर के बराबर होगा। यही लंब समद्विभाजक की खासियत होती है। इसी प्रकार अगर हम कोई बिंदु Q ले लें तो ए क्यू बराबर बी क्यू होगा, और अगर यहाँ कोई बिंदु S ले लें तो ओ एस बराबर बी एस होगा। और इस प्रॉपर्टी को लंब समद्विभाजक प्रमेय कहते हैं और अंग्रेजी में परपेंडिकुलर बाइसेक्टर थ्योरम। अब हम लंब समद्विभाजक के इसी प्रमेय की मदद से सिद्ध करेंगे कि तीन असंरेखी बिंदुओं से केवल एक ही वृत्त बनाया जा सकता है। मान लेते हैं ए, बी और सी तीन असंरेखी बिंदु है और हमें यह सिद्ध करना है कि इनसे गुजरने वाला केवल एक ही वृत्त बनाया जा सकता है। चलिए देखते हैं पहले कि हम कैसे सिद्ध कर सकते हैं। अगर हम कोई बिंदु O ऐसा ज्ञात कर लें कि ए ओ बराबर बी ओ बराबर सी ओ हो जाए, तो हम ये कह पाएंगे कि बिंदु ए, बी और सी से गुजरने वाला केवल एक ही वृत्त बनाया जा सकता है, क्योंकि तब ए ओ, बी ओ और सी ओ वृत्त की त्रिज्याएं होंगी। लेकिन अब सवाल यह है कि हम यहाँ बिंदु ओ कैसे ज्ञात करेंगे। इसके लिए हमें कुछ रचनाएं करनी पड़ेंगी। सबसे पहले ए बी और बी सी को मिलाएं। बिंदु ओ को ज्ञात करने के लिए हम ए बी और बी सी का लंब समद्विभाजक खींचेंगे। मान लेते हैं कि रेखा एल ए बी का लंब समद्विभाजक है, यानी कि ए बी के यह दोनों पार्ट्स आपस में बराबर होंगे। और मान लेते हैं कि रेखा एम बी सी का लंब समद्विभाजक है, यानी कि बी सी के यह दोनों भाग आपस में बराबर होंगे। और मान लेते हैं कि यह दोनों लंब समद्विभाजक एक दूसरे को बिंदु ओ पर प्रतिच्छेदित करते हैं, यानी कि बिंदु ओ ज्ञात करने के लिए हमें दो रचनाएं की, पहले ए बी और बी सी को मिलाया, उसके बाद इनका लंब समद्विभाजक खींचा। अब हमें सिर्फ यह सिद्ध करना है कि ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी है।
अब चूँकि लाइन L AB का लंब समद्विभाजक है और बिंदु O L पर स्थित है, इसलिए लंब समद्विभाजक थ्योरम से OA बराबर OB हो जाएगा। इसी प्रकार लाइन M BC का लंब समद्विभाजक है और बिंदु O रेखा M पर स्थित है, इसलिए लंब समद्विभाजक थ्योरम से OB बराबर OC हो जाएगा। अब इन दोनों इक्वेशंस को ध्यान से देखिए कि क्या हम कह सकते हैं कि OA बराबर OB बराबर OC है। जी हाँ, क्योंकि OA बराबर OB है और OB बराबर OC है, इसलिए हम कह सकते हैं कि OA बराबर OB बराबर OC होगा। इसका अर्थ है कि बिंदु A, B और C बिंदु O से समान दूरी पर है, यानी कि अगर O को केंद्र OA को त्रिज्या लेकर वृत्त बनाए तो यह बिंदु B और C से भी होकर जाएगा और ऐसा एक ही वृत्त बनाया जा सकता है क्योंकि दो रेखाएँ एक दूसरे को केवल एक बिंदु पर काटती हैं। इसका मतलब है कि हम कोई दूसरा बिंदु O नहीं मिलेगा, इसलिए हम कह सकते हैं कि तीन बिंदु A, B और C से जाने वाला केवल एक ही वृत्त होगा। इस प्रमेय की मदद से हम एक और निष्कर्ष निकाल सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या। मान लीजिए ABC एक त्रिभुज है, तो हमने अभी ऊपर के प्रमेय में पढ़ा कि हम बिंदु A, B और C से एक अद्वितीय वृत्त बना सकते हैं। यहाँ पर यह वृत्त जो इन तीनों बिंदुओं से पास हो रहा है, इसे त्रिभुज ABC का परिवृत्त कहते हैं और यहाँ वृत्त के केंद्र को परिकेंद्र और त्रिज्या को परित्रिज्या कहते हैं। चलिए अब हम प्रमेय 10.5 का उपपत्ति अपनी कॉपी में नोट कर लेते हैं। सबसे पहले इस चित्र को अपनी कॉपी में बना लीजिए। अब इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। धन्यवाद।